आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Question is कितना मास आपका प्रेसिपिटेट का फॉर्म होगा जब आप 50 ml ले रहे हो 17% सॉल्यूशन ऑफ AgNO3 को मिक्स कर रहे हो 15 ml, 50 ml of 11.6% NaCl solution, right. So देखो ये क्वेश्चन बहुत सिंपल क्वेश्चन है आपका। सबसे पहला काम आपका ये होगा कि आपको AgNO3 और NaCl दोनों के मोल्स निकालने, फिर रिएक्शन से आप इस क्वेश्चन को करोगे, फाइन। सो वो हम कैसे करेंगे, देखो 17% सॉल्यूशन है ना आपके पास, तो 17% है तो मतलब मैं ये कह सकती हूँ कि अगर मेरे पास 100 ml जो है AgNO3 का अगर मैं ले रही हूँ, राइट, सो उसमें मेरे पास आपका क्या है 17 ग्राम होगा, राइट, आपका AgNO3। तो अगर मैं यहाँ पर 15 ml, 50 ml sorry आपका AgNO3 लूंगी तो उसमें कितने ग्राम होगा आपका 17 into fifty divided by 100 gram आपका AgNO3 होगा, that will be your 8.5 gram, right. Similarly अब मैं यहाँ पर क्या करूंगी, अब मैं अगर NaCl की बात करूंगी सो अगेन मैं बोलूंगी कि 100 ml जो है NaCl का वो आपका कंटेन करता है 11.6 ग्राम NaCl, right. सो 50 ml आपका जो NaCl होगा वो आपका कितना कंटेन करेगा, it will be 11.6 into fifty divided by 100, right. So ये मेरे पास निकल कर आ रहा है 5.8 ग्राम, क्लियर। अब मैं आप यहाँ पर क्या करना है, मुझे नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, मुझे मोल्स निकालने हैं आपका AgNO3 के और NaCl के। मोल्स हम कैसे निकालते हैं कि जो भी आपके पास अमाउंट होता है उसको उसके मोलर मास से डिवाइड कर दीजिए, राइट। सो आपका 8.5 ग्राम है AgNO3 और उसका जो मोलर मास होता है, अगर AgNO3 की मैं बात करती हूँ आपका होता है 170। सो ये निकल कर आएगा आपके पास 0.05 मोल्स, क्लियर। अब यहीं पर अगर मैं मोल्स निकालती हूँ आपके NaCl के, सो वो क्या हो जाएगा 5.8 divided by molar mass of NaCl, जो होता है आपके पास, अगर मैं मोलर मास ऑफ NaCl की बात करती हूँ सो वो होता है आपके पास ए आपका होता है eight point fifty eight point five होता है, राइट। सो ये निकल कर आएगा आपके पास 0.1 मोल, क्लियर। अब रिएक्शन हमें चलानी होगी आपकी NaCl plus AgNO3 जब आपस में रिएक्ट करते हैं सो आपके पास AgCl बनता है प्लस आपका बनता है NaNO3, राइट. सो यहाँ पर जो प्रेसिपिटेट होगी वो आपकी किसकी होगी, AgCl की फॉर्म होगी, राइट। वो मुझे बताना है कि कितने अमाउंट होगा। सो देखो NaCl के मोल्स कितने 0.1 और आपके N A, आपके सॉरी NaCl के 0.1 है और AgNO3 के 0.05, राइट। सो पहला हमारा स्टेप होगा कि यहाँ इनमें से आपका लिमिटिंग कौन सा है, फाइन। मैं देख सकती हूँ कि एक मोल ऑफ NaCl के लिए एक मोल AgNO3 चाहिए, इजंट it। तो 0.1 मोल्स के लिए हमें 0.1 AgNO3 चाहिए होगा, तो AgNO3 लिमिटिंग रिएजेंट हुआ। सो रिएक्शन आपकी AgNO3 से चलेगी। आप बोलोगे कि एक मोल ऑफ AgNO3 से हमारे पास एक मोल आपको क्या है AgCl का मिल रहा है, क्लियर। सो इट मीन्स अगर मैं 0.05 मोल्स ले रही हूँ आपके AgNO3 के, सो 0.05 मोल्स जो है वो आपके AgCl के क्या होंगे, फॉर्म होंगे, फाइन। बट हमें अमाउंट बताना है कितना फॉर्म होगा। तो देखो मोल्स क्या होते हैं कि आपके पास मोल्स AgCl की जो precipitate फॉर्म होगी वो क्या होगी, मोल्स क्या होता है कि कितना अमाउंट प्रेजेंट है, right, in your given mole, मतलब कि given weight upon molar mass होता है, राइट। सो अगर मैं मोल्स को मोलर मास से मल्टीप्लाई कर दूं, मतलब 0.05 मोल्स जो AgCl के फॉर्म हुए उसको उसके मोलर मास से मल्टीप्लाई कर दूं, that is one forty three five, one forty three point five. So इससे मेरे पास उसका अमाउंट आ जाएगा, that is 7.175 gram, right. So इतना आपका precipitate फॉर्म होगा AgCl का, यही हमें निकालना था। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।